छत्तीसगढ़ के जांजगीर-चांपा जिले में बोरवेल के लिए खोदे गए गड्ढे में फंसे राहुल को बचाने की जद्दोजहद करीब 78 घंटे से जारी है। सेना और NDRF की टीम जितना राहुल के करीब पहुंच रही है, दिक्कतें उतनी ज्यादा बढ़ने लगी है। बताया जा रहा है कि राहुल का मूवमेंट अब कम हो गया है। उसे बचाने के लिए अभी भी टनल का काम जारी है और ड्रिल मशीन का इस्तेमाल किया जा रहा है। अभी तक राहुल तक पहुंचने के लिए तीन फीट की दूरी बताई जा रही थी। अब बताया गया है कि तीन फीट लंबाई में खुदाई के बाद चार फीट ऊपर भी खोदा जाएगा, जिससे बच्चे को बाहर लाया जा सके। ऐसे में खुदाई का समय बढ़ गया है। वहीं दूसरी ओर मेडिकल टीम को अलर्ट कर दिया गया है। राहुल के बाहर आते ही उसे एम्बुलेंस से बिलासपुर लेकर जाएंगे, जहां अपोलो अस्पताल में उसे भर्ती किया जाएगा। मुख्यमंत्री ने राहुल को रेस्क्यू के बाद ग्रीन कॉरिडोर बनाकर ले जाने के निर्देश दिए हैं। बच्चे को बाहर लाने के लिए NDRF की टीम के सदस्य मास्क लगाकर और पीठ पर ऑक्सीजन सिलेंडर लिए जाने की तैयारी कर रहे हैं। वहीं मेडिकल स्टाफ अलर्ट मोड पर आ गया है। ऑक्सीजन मास्क के साथ ही स्ट्रेचर की व्यवस्था की गई है। अब जबकि रेस्क्यू का काम जारी है। गड्ढे में पानी रिस रहा है, जिसे बाल्टी बल्टी से निकाला जा रहा था, मगर वह ज्यादा देर तक संभव नहीं है। इसलिए कलेक्टर के निर्देश पर पिहरीद गांव में जल स्तर को कम किया जा रहा है, जिससे कि उस गड्ढे में पानी का रिसाव नहीं हो। गांव के सभी बोर को चालू करा दिया गया। वहीं गांव के दो स्टॉप डैम है, जिसे बंद करा दिया गया है। टनल की खुदाई के दौरान काफी डस्ट निकल रहा है। पानी मारकर डस्ट को कंट्रोल किया जा रहा है। पिहरीद गांव के बोरवेल में गिरे 10 साल का राहुल को करीब 78 घंटे से ज्यादा हो चुके हैं। राहुल 60 फीट से भी नीचे गड्ढे में फंसा हुआ है। रविवार शाम तक रोबोटिक्स तरीका फेल हो जाने के बाद रात में टनल के सहारे बाहर निकालने का प्लान बनाया गया है। टनल की राह में एक बड़ी चट्टान आ गई है।
ज्यादा बड़ी मशीन का उपयोग यहां करने से आसपास कंपन की संभावना बढ़ जाएगी, इसलिए सूझबूझ और एक्सपर्ट के बीच चर्चा करके ही फैसला लिया जा रहा है। बच्चा शुक्रवार दोपहर दो बजे के आसपास गायब हुआ। उसका कुछ पता नहीं चल रहा था। बच्चे को ढूंढने के दौरान माता-पिता को बोरवेल से आवाज आई। डायल 112 को सूचना दी गई। प्रशासनिक अमले को इसकी जानकारी मिली। शुक्रवार शाम पाँच बजे से Rescue Operation शुरू किया गया। देर शाम फिर कलेक्टर, एसपी की मौजूदगी में जेसीबी से खुदाई का काम शुरू किया गया। एसडीआरएफ, NDRF की टीम पहुंची। देर रात तक सेना के जवान भी मौके पर पहुंच गए थे। शनिवार को रोबोट इंजीनियर महेश अहीर को बुलाया गया, मगर वह नहीं आ सका। शनिवार को ही रस्सी से बच्चे को निकालने का प्रयास किया गया, वह भी असफल रहा। रविवार को बच्चे को रोबोट से निकालने का प्रयास किया गया, ये भी असफल रहा। रविवार को माइनिंग एक्सपर्ट को बुलाया गया। फिर टनल बनाने का काम शुरू किया गया। चट्टान बीच में आ गई, जिसे तोड़ा जा रहा है। बड़ी मशीन से ड्रिलिंग का काम रोक दिया गया। अब छोटे मशीन से ही ड्रिल किया जा रहा है। बीच में चट्टान की वजह से Rescue Team को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा रहा है। बड़ी ड्रिल मशीन का उपयोग भी नहीं किया जा रहा, क्योंकि इससे आसपास कंपन हो सकती है। बाकी का काम छोटी ड्रिल मशीन और हाथ के खुदाई के जरिए किया जा रहा था, लेकिन छोटी मशीन से भी परेशानी हो रही है। इसलिए बिलासपुर से ऐसी मशीन को बुलाया गया है जो आकार में थोड़ी छोटी है। अब इसी मशीन से टनल बनाई जा रही है।